तबी लोगडाउन लग गया था जब आना शुरू किया था लोगडाउन से पहले आपने जोइन किया था यहाँ पे आप कौन से एग्जम कि तयारी के लिए यहाँ पे कोचिंग लेते हैं वो पढ़ाते हैं बाकर में समझ या नहीं जूट मत मूलाए नहीं समझ जाता है तब तो एडमिशन लिया है आप यहां पर कौन से अरे इसकोचिंग में तीन दिन से यह बताईए जो सरे यहां पर पढ़ाते हैं ऑफ-लाइन वो समझ आता है बहुत अच्छे तरीके से समझ में आता है। आप यहां पे कौन से अग्जम की तयारी करने लिए आते हैं? बैंक बैंकिंग की आपने कितनी क्लास ले हैं? यहां पर लग लग दो? आज मेरे थर्ड दे हैं, हाँ, दो क्लासे सी क्या समझ आया और सर ने कोडिंग और डिकोडिंग पड़ाया और मैंने तैसे वर्कशीट भी सॉल्फ किये तो देर रहे फांड ओनली फोर डाउट्स तो मतलब समझ आ रहा है आप कहां शे हो मैं एमपी से यह बताइए आज जो सर पड़ा रहे हैं वो समझ आता है या आता है तभी तो तीन दिन से लगाता रहा रहे हैं अभी तक एक भी चुट्टी उट्टी नहीं कि और मतलब डाउट्स वगरा क्लियर हो रहे हैं सारे कुछ अच्छे से समाझ आ रहा है किसे एक्जाम की तैयारी करने के लिए आते हैं कि आपने ये कोचिंग क्यों जोइन किया क्य क्यों आ गई नहीं कि आ परहां यहां पे कोचिंग का पूरा हब है लेकिन आप आप आपने यही कोचिंग क्यों जोइन किया पीछे चलते हैं और भी दोस्त बैठे हैं इंसे बात करते हैं यह बताइए काफी दुना के बाद आफ-लाइन कोचिंग खुला है तो कैसा लग रहे हैं यह बहुत अच्छा लग रहा है भाई साब एस समय जी कि एक तरह से इमोशनल अटेच करके पढ़ाई कर रहे हैं वैसे नहीं तो यूटूब से देख कर सो जाते थे रंग देते डिप्रेस हो जाते थे यह बताइए आप क्या ओफ-लाइन अच्छे से समझ में आता है या ओनलाइन ऑफ-लाइन क्यों अच्छे से समझ में आता है रीजन बताई डारेक्ट जो बात करने का वह दाये डारेक्टली बता है कर कोई भी हमें प्राइम से डालते हैं ते मिल पाता है अब कहां से हो मैं यह लीकट से हो यूपी से कौन से एक्जम कि तयारी करने के लिए आपने यह कोचिंग जोईन किया था है कितने दिन हो गया था मैंने सारे और जो कोचों में पढ़के देखा उससे ज्यादा मुझे बैस सशी करना लगा आपसे भी जानना चाहेंगे ऑफ-लाइन कोचिंग काफी दुनों के बाद खुले हैं तो क्यासा लग रहे हैं अच्छा लग रहा है ऑनलाइन पढ़ना सही है य बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है लेकिन बहुत सारे लोग तो यह कहते हैं अगर हम उनलाइन पढ़ेंगे तो हमारा पैसा बच जाएगा वहां पर रहने का किराया और मोटी फीस बच जाएगी यह ना मन का बहम है मन का बहम है ओके आप कौन से एक्जाम की त्यारी कर करना हर किसी के बस की बात तो है नहीं काफी संगर्स यहां करना पड़ता है कुछ लोग सोचते है यार नहीं इतना आसान भी नहीं है आप कहां शी हो मैं यूपी से हातरज डिस्टिक्स हूँ यह बताए हातरज से इतनी दूर क्यों आना पड़ा मुखर जीनेगर क्योंकि पड़ाई को संस्तान यहीं कर रहे हैं जिस तरीक जो मैं प्रफेशन करना चाह रहा हूं वह यहां पर बैटर है कौन से एक्जाम के लिए आप तयारी करें यूपी एसाई तो आज जो सरने क्लास ली है इसमें आपको को समझ आया है मुझे पूरा पूरा समझ आया यहां प पूली प्यादब आप कहां शी हो एटा प्रिदेश यह यह यादब यादब का घड़ बना रखा है क्या जी बिल्कुल पडोसी लोग है यह बताईए आप कौन से एक्जम की त्यारी करें मैं कर रहा हूं यूपी एसाई तो यह बता हो आप लाइन अच्छे से समाझ जाता है कहां पर यहां के टीचरों का पढ़ाने का तरीका को सबसे बेश्ट है अब ये विलकुल एता वाले पताईए ये जो सशी रीजनिंग इंडिया से नमबर वन सरसित आज आता है यह रीजनिंग के नमबर वन मास्टर है है हादर आफ रीजनिंग पिर्पोल रियल्टी है यह स्लायमत है हां कितने दिनों से आप क्लास ले रहे हैं मैं मुझे हो गए दो-तीन महीन हो गए इनका मोटो वह सपलता इंट को आप क्या कहना चाहूंगे वह आ अचाहते है में तो यह जांता हूं कि जो यह यहां लाएक है रहे तौं परफेक्ट आप कहां शी हो विहार से यह बताएं इतनी दूरी क्यों कि बिहार से मुखर्जीनेगर तक कि कि पटना भाए भी तो बहुत सारे कोचिंग है व कि आ दो Özमारकशक हुआ है तो आप ने क्या पड़ा हैं सिर्णिंग में क्या पड़ा दिन कोडिंगे कोडिंग व्यनकहें किसी वच्छे को समझ नहीं आता है वो कॉशन दॉचने पूचेन है तो वह बताते भी है मैं मतातेम्ट क्लियर करदें कोचिंग का नाम क्या है क्या कि रहते हो एक ड़ी आपके करते हैं सपलता निस्टित अक्का का ड़न जित्रे भी स्टुडेंट हैं जातर यहां से अंड़ा परसंट सबलता सपल हुए हर बच्चे को एकदम बेसिक से बताते हैं और टीजर्स क्या करते हैं थोड़ा अपर इसलिए बच्चे को समझ में आता है अच्छे से इस लिए सपटे हैं दोस्तों यह रीजिनिंग के बात्सा है सची करण सर और कही नहीं अभी लोग इनको ऑनलाइन इतना नहीं जानते है इतना आफ लाइन जानते हैं तो आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आ स्लाक्सना हो सकता है कुछ बन सकते हैं तो आप भी जॉइन कीजिए little कि और कुछ क्यों शारतू के ना चाहिए तो आप क्या क्या कहने चाहिए ऑप यह जाए यह जाए आप लाएं काफी दुनों के बाद कोचिंग खुली है तो कैसा फील हो रहा है वह तो चा फील हो रहा है बेस्ट मोमेंडेस टुने को तरी करने के लिए अप कहां शी हो पानीपत से पानीपत अर्याना के आस-पास में के बोडर को यह बताए यह बताए यह पा अब यह बता है तो है नहीं पक्का आपको कैसे पता है हमको पता है हमारे बाई पड़े हैं दोस्त पड़ते हैं उन बताया है तो इसलिए पानीपत बालों को आज कुछ कहना चाहोगा वह देख रहे होंगे ध्यान से कहना से कि आप यह आप यह तैरी करो और अपनी स्वल दोस्तों हमारी पूरी सुपकामनाई है इन लोगों के साथ मैं काफी मैनत करनी पड़ते हैं आपे संगर्स करना पड़ता है आप लोग वीडियो देखते ही रहते हैं आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि आशिवम भाई दिल्ली के मुखरदी नगर में आफलाइन कोचिंग खुल गए हैं तो इसी को जानने के लिए आज हम एक कोचिंग में पहुचे थे जिसका नाम आप यहाँ आप देख पा रहे होंगे एजडी एजुकॉम है और उसके डारेक्टर हैं वो सर हमारे साथ हैं और कहा जाता है कि यह रीजिनिंग के नंबर वन टीचर हैं मुखरदी नगर में तो काफी आफी अच्छा सर पढ़ाते हैं जो कुछ भी पढ़ाते हैं बच्चों को आसानी स आप के थी और अब तक कितना रिजल्ट आप देच चुका है एक्चुली 2010 और 11 में बैंकिंग में रिजिनिंग का लेवल काफी हाई था बच्चे रिजिनिंग के अभाव में सफ़लता से पीछे जा रहे थे और उसी वर सी सैट लाँच होगा और सी सैट में रिजिनिंग के वहां launch किया तो एक एक क्रांती आई कि नहीं रिजिनिंग भी कोई subject है ने तो छात्रों के बीच में एक भरांती बनी वी थी कि रिजिनिंग कोई subject है ही नहीं रिजिनिंग तो बस दो चार टॉपिक पढ़ लेंगे पास हो जाएंगे उस समय बच्चे mathematics इंगलिस जी एस पर ज ético किसी आनएक जाम के बात करूँ तो जी निकमात रह सावी सह vist जहां आपका इक्रिज सो परसेंट हो सकता है हमने वहां त्रुप का कि नहीं बच्चे को हम उनी बल पर रिजल्ट देंगे और हमने बैंकिंग में लगवख साइक्रूच हतरों का पर जाल दिया है, रेजिनिंग और डियाई के बल पर और आपको यह जान के आशर्ज होगा कि यूपी से सीश्यट में रेजिनिंग के द्वारा ही चाथ सीश्यट क्वालीफाइंग भी कर रहे हैं और आध धालत यह है कि पेपर चाहिए S.E.C. का हो, U.P.S.I. को हो, अडजिनेंगी हासाता है, अडजिनेंगी रूलाता है. कि इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर आफ आफ लाइन बेट यहाँ पर लेते हैं, तो आपको उनलाइन फ्री क्लास दी जाएगी. सर, एक चीज़ और जानना चाहूँँगा, आपके यहाँ कोचिंग में कौन-कौन से एक्जाम की तयारी कराई जाती है? यहाँ एक्शली जो हमारी जो कोचिंग होगा, रिजिनिंग के लिए स्पेस है, रिजिनिंग और डियाई के लिए, बैंकिंग, कैट, मैट, क्लाइट, सेसी, यूपेसी, बट अब हमने बच्चों के डिमांड पर यहाँ अलग अलग है, मैतमाटिक्स, इंगलिज जियेस को भी लाँच कर रहा हूँ, बैसकर हमारी यहाँ बच्चे, यूपेसाई, बैंकिंग और सेसेट के बच्चे ज़्यादा आते हैं, एक प्रॉक्स 90 परसंट, आपका एक प्रसंटा कि सर आफ्लैंड के धुरंदर है, आफ्लैंड, ऑनलाइन के नहीं, मैं बताओंगा कि आपने में धालना पड़ा, और मैं आपको बता दू कि इसको चैलेंजिंग को एकसेप्ट करने के लिए, हमें बहुत परिस्रम करना पड़ा, नो डाउट काफी डिफकल्टी आई, क्योंकि हम लोग आफ्लैंड के टीचर, ऑनलाइन में आने में, काफी डिफकल्टी है, ऑनलाइन क हुआ कि मैंने एक वर्थ में 11,000 सब्सक्राइबर गेंड किये हैं, और उसी सब्सक्राइबर पर ऐसा कोई बैचने जहां हमारी यहां 200-300 बच्चे का अविशन नहीं होता है, तो मैं यह चाहूंगा, कि जो चात्रों ने प्यार हमें ऑफ्रेंड में दिया है, वही प्यार हम है, SD, EDUCOM, सफलता, निशित, ये टेग लाइन ने बाकई में होता है, क्योंकि बच्चे भी कहरते हैं, सफलता, निशित, तो यह क्यों है, और आपके यहां पढ़ने का मतलब है सफलता का निशित तो मैं यहां पे आपको रोकूंगा अभी नीचे छातरों ने भी यह कहा था खुद और वही वात आप कह रहे हैं छातरों ने कहा था इसलिए इसका नाम यह है छातर के डिमांड पर रखा गिया कि सर आप कुछ मतलखे सफलता मिशित रखे हैं क्योंकि हमारे यहां डिजिनिंग की जो इस्पेसल बैच बनती हैं आपको जानके आशर्ज होगा साउथ देली के बच्चे नौर देली के बच्चे जो सभी जगा कोचिंग कर चुके हैं वह भी मेरे यहां इस्पेसल पढ़ने आते हैं और आपको सकते हैं कि मैं इस्पेसल आजेसन देता हूं कि यहां पढ़ने के बाद वो किसी भी एक्जाम में जाएंगे उनकी मुस्कुराहत बनी होती है सर एक चीद और में जाणना चाहूंगा जब आप उनलाइन पढ़ाते हैं तो जो आपके यूटूब चैनल है उसका नाम क्या है ससी करना चैनल है आप जाएंगे तो एस एच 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 आई करना वहारा रिजिनिम के नाम पर ससी करना चैनल है सर से बात करके काफी अच्छा लगा अगर आपको लगता है कि मुझे भी सेलेक्षन लेना है सरकारी नोकरी लेनी है तो आप यहां पर आ सकते हैं डेमो क्लास सर कितने दिन दी जादिया पर हैं तो मैं काता हूँ कोई बात नहीं उनको भी हम मदद करते हैं परते कोने पर चाहिए उनका आर्थिक भी हो जो भी हो लेकिन फिनॉमनल ही होता है और बच्ची की आजादी करन सार तिन दिन चार दिन पढ़ने के बाद जब उनको लगता है कि नहीं मैं साटिसफाइड हूँ तो मैं काता हूँ आप एडमिसल ले बाट बेसकर ही टू टू थ्री डेजी यह बात मुझे काफी अच्छी लगी सर की और आसार उम्मीद करता हूँ आप यहां पे आओगे डेमो लेके देखोगे अगर आपको पसंद आई तो आप जोइन भी करोगे और रीजिनिंग के ब लैपिंग करके मैं रखता हूँ कि छात्र को भी भी पढ़ाई के साथ साथ हमारा स्वास्थ भी जरूरी है तो मैं स्वास्त को फर्स पढ़ाई को सिकन्या मानता हूं तो सारी नियम किये गये और यह कारण है कि मैंने ऑन- 질문 दिया है कि जो बचिया भी नहीं आना चारे हैं वो घर बैठ कर वही पढ़ाई कर पाएंगे और आपको जानके आश्चर्ज होगा श्रीबम जी कि हमारे च्छात्र का नारा है कि आफ-लाइन का महौल ऑन-लाइन में कि मैं पढ़ाने का तरीका ओन-लाइन में एजिट ऑफ-लाइन के समान होगा तो आपको अच्छा लगा हो तो आपकी रिस्पेक्ट करता है क्योंकि आपने स्लेक्शन दिये हैं लोगों को नोकरिया दिलाई हैं वो लोग आपको दुआई देते हैं वो लोगों का प्यार है आज मैंने भी पढ़के देखा था सर की किलास में भी बैटा था तो मैंने देखा हां सर कैसा पढ़ाते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही जैहींद बंद्यमातरम हम आज थे सर के कोचिंग में एसडी एड्डू कॉम में जो की मुखरदी नगर में ही है